अरे कभी तुमने सोचा था कि varun dhawan को ऐसे देखोगे? क्या धमाकेदार भाई अनाउंसमेंट वीडियो था, रोंगटे खड़े हो गए। varun dhawan का न्यू मास मसाला एक्शन मूवी आने वाली है, जिसको कल तक VD18 बोला जा रहा था, आज उसका टाइटल ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया, baby john, जिसे रिलीज किया जाएगा 31 मई को 2024 में। अब इस अनाउंसमेंट टीजर को देखने के बाद तुम आसानी से कह सकते हो कि ये कोई साउथ का ही आर्ट पीस होगा, क्योंकि बॉलीवुड में ऐसे सिनेमाटोग्राफी, ऐसा प्रेजेंटेशन अभी तक मुमकिन नहीं है भाई। आज तक हमने varun dhawan को सिर्फ बेकार मूवी में ही देखा था, लेकिन बंदे में पोटेंशियल है, टैलेंट भी है, जो तुम बदलापुर देखोगे, अक्टूबर देखोगे तो पता चलेगा। अब ये टैलेंट हो सकता है एटली के असिस्टेंट डायरेक्टर ए कालेश्वरन ने नोटिस किया होगा, तो दोनों के कोलैबोरेशन में आ रहा है baby john. अब ये मूवी साउथ की सुपरहिट मूवी theri की ऑफिशियल हिंदी रीमेक होने वाली है, जिसे डायरेक्टर एटली ने ही डायरेक्ट किया था, जहां कहानी एक ऑनेस्ट पुलिस ऑफिसर के अराउंड रिवॉल्व होती है, जो एक रिवेंज जर्नी पे निकला था कुछ करप्ट पॉलिटिशियन के खिलाफ, जिन लोगों ने इस ऑफिसर एंड इसकी बेटी को छोड़ के उसके पूरे फैमिली को मार दिया था। अब इस ओरिजिनल वर्जन में thalapathy vijay को उसकी बेटी बेबी करके बुलाती है, जो कि काफी वायरल हुआ था एंड सुनने में भी बैडएस था। तो एटली के असिस्टेंट डायरेक्टर ने इसे अपनी मूवी का टाइटल ही बना लिया। baby john वही से इंस्पायर्ड है। लेकिन भाई रीमेक कहो या कॉपी कहो, प्रेजेंटेशन बहुत ही बढ़िया था, जिस तरीके से सिनेमैटिक शॉट्स को यूज किया गया है इसके अंदर, एंड ये सिर्फ अनाउंसमेंट वीडियो के लिए शूट किया होगा। कूल लग रहा था देखने में। varun dhawan जैसे थ्रोन पे बैठे थे, इसे देखकर ऐसा लग रहा था कि उसने इसे अपने दम पर हासिल किया है, वो पहले से यहाँ पर राज नहीं कर रहा था। एंड उस थ्रोन को जो बंदूकों से सजाया गया है, इसे देख के भाई गेम ऑफ थ्रोन्स की याद आ गई। एंड ये कोई बुरी बात भी नहीं है, किसी एक मूवी के पर्टिकुलर चीज को अगर देख के तुम्हें किसी और मूवी की याद आ जाए तो हर वक्त उसे कॉपी नहीं कहना चाहिए। हो सकता है स्टोरी में उसकी रिक्वायरमेंट थी जिसलिए इसे वैसा ही बनाया गया है। अब ये भी मुमकिन है कि उस बड़ी आर्ट पीस की तरह इसका भी कोई बड़ा इंपैक्ट आ जाए, जहां इसकी बीजीएम कैची था, मूड बना दिया, कुछ पल के लिए ही से ही तुम इसमें झूम जाते हो। एंड ये बीजीएम मूवी की ऑफिशियल टाइटल ट्रैक भी होने वाली है, तो इसे ऐसा ही बनना चाहिए था। बाकी इसके कलर टोन को देखकर एक डार्क ड्रामेटिक वाली फील आती है एंड इन सारी चीजों को देखने के बाद एक पॉजिटिव फीलिंग आ रही है कि ये मूवी अच्छी होगी, बढ़िया होगी। इसमें varun dhawan के साथ कीर्ति सुरेश एंड वामिका गब्बी भी होंगे। लेकिन कहीं ना कहीं एक चीज मेरे मन में खटक रहा है कि ये मूवी कहीं भोला जैसे कुछ गलत कदम ना उठा ले। देखो स्टोरी पता रहने के बाद भी अगर तुम मूवी देखने जाते हो तो सिर्फ उसकी प्रेजेंटेशन के लिए, अगर यहाँ पर भी मूवी कमजोर बन जाती है तो भाई मूवी देखने का कुछ फायदा नहीं, ये बहुत बुरी तरीके से पिटती भी है। सो होप करते हैं कि ये अच्छा परफॉर्म करे। बाकी एक चीज जो मुझे बुरा लगा कि डायरेक्टर ने क्या सोचा होगा कि इस वीडियो को इस रेशियो में बनाएंगे तो अच्छा लगेगा। अब ये हो सकता है देखने में थोड़ा अलग लग रहा था, लेकिन भाई सेटिस्फैक्शन नहीं था अंदर से। बाकी तुम अपना ओपिनियन मुझे कमेंट करके बताओ कि तुम्हें ये अनाउंसमेंट वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करते हुए जाना, एम करते हैं 5 लाइक का, बस 5 लाइक कर देना। बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तो टाटा बाय बाय।